अगर आप अपनी प्रॉपर्टी अगर बेचना भी चाहते हैं तो आपको करना ये है कि ज़मीन का दो मिनट का वीडियो बनाकर हमारे दिए गए नंबर के व्हाट्सएप पर आप सेंड कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven nine zero six six three eight nine zero four. हमारे पास भारत में एक लाख रुपए प्रति एकड़ से साढ़े पाँच लाख रुपए प्रति एकड़ तक की सस्ती ज़मीनें मौजूद हैं और अगर आप उन्हें ख़रीदना चाहते हैं तो आप SUNDARLAL PROPERTIES के ऑफिशियल नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके आगे जो बेल आइकन घंटी दी गई है कृपया उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। उससे होता ये है कि जो भी हम सस्ती ज़मीन अपलोड करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर, उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाता है और आप सस्ती ज़मीन खरीदने का सपना पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं वीडियो में आगे।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक और ज़मीन के नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की प्रॉपर्टी में आप देखेंगे अंडर वाटर पाइपलाइन की सुविधा आपको मिल जाती है। काली मिट्टी की शानदार प्रॉपर्टी अरेंज की गई है आप लोगों के लिए हमारी टीम के द्वारा। तो दोस्तों, बिजली की आपको प्रॉपर सुविधा मिल जाती है, बिजली की आपको प्रॉपर सुविधा देखने को मिल जाती है। रोड पे ज़मीन रहने वाली है डामर रोड के किनारे। तो चलिए दोस्तों, ज़मीन का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। काफ़ी सारी सस्ती ज़मीन आती रहती हैं SUNDARLAL PROPERTIES यूट्यूब चैनल के पास। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं ज़मीन की डिटेल के बारे में। तो राज्य रहेगा मध्य प्रदेश। जी हाँ, मध्य प्रदेश राज्य के खरगोन डिस्ट्रिक्ट की ये ज़मीन रहने वाली है, जो कि टोटल ज़मीन आपकी पाँच एकड़ ज़मीन रहने वाली है। खरगोन डिस्ट्रिक्ट से मात्र आपका पचपन किलोमीटर की दूरी पर यह ज़मीन रहने वाली है। तहसील की बात करते हैं तो तहसील रहेगी महेश्वर। महेश्वर तहसील से मात्र इक्कीस किलोमीटर की दूरी पर यह ज़मीन रहने वाली है। टोटल ज़मीन आपकी पाँच एकड़ रहने वाली है। एक एकड़ में आपको डेढ़ बीघा ज़मीन देखने को मिल जाती है, जो कि बनती है अड़तालीस सौ चालीस गज। स्क्वायर फीट में अगर बात कर लेते हैं तो तैंतालीस हज़ार पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट आपको एक एकड़ में ज़मीन देखने को मिल जाती है। जनरल कैटेगरी की ये ज़मीन रहने वाली है। अगर मिट्टी के बारे में बात करते हैं तो काली मिट्टी की शानदार प्रॉपर्टी आपको ये मिल जाती है। रेट के बारे में अगर बताते हैं आपको, देखिए एक एकड़ की जो डिमांड है ज़मीन ऑनर की वह है आठ लाख रुपए प्रति एकड़ है, लेकिन आप उनसे बैठ के बात करेंगे टेबल पर, ऑन टेबल पे कम से कम रेट में आपको ये ज़मीन फाइनल होके मिल जाती है। मिट्टी के बारे में आपको बता बता ही दिया था, काली मिट्टी की शानदार प्रॉपर्टी रहने वाली है। आबादी के बारे में बात करें तो 97.8 हिंदू आबादी रहने वाली है। हिंदू आबादी में लगभग पंजाबी, हरियाणवी, शर्मा, ठाकुर, एससी वर्ग, ओबीसी वर्ग और जनरल वर्ग के लोग निवास करते हैं ज़मीन के आसपास। रोड के बारे में बात करते हैं तो ज़मीन से लगा हुआ फ़िलहाल अभी 16 फीट का आपको कच्चा रोड देखने को मिल जाएगा, लेकिन 100 या 150 मीटर की दूरी पर आपको जाकर डामर रोड की सुविधा देखने को मिल जाती है। हाईवे के बारे में बात करते हैं तो ज़मीन से 300 मीटर की दूरी पर दामोद टू सनावद हाईवे लगा हुआ है इस ज़मीन के नज़दीक में। मार्केट के बारे में बात करें तो 8 किलोमीटर की दूरी पर आपको सनावद मार्केट देखने को मिल जाता है।
बात करते हैं मार्केट के सॉरी सिंचाई के साधन के बारे में। तो आपने शुरुआत में देख ही लिया होगा कि अंडर वाटर पाइपलाइन मौजूद है इस ज़मीन में, जो कि सिंचाई का कार्य बखूबी निभाती है। अन्यथा ज़मीन की नज़दीक में 300 मीटर की दूरी पर नर्मदा नहर मौजूद है, सॉरी नदी मौजूद है। वाटर लेवल की बात करें तो आपको सत्तर फीट का आपको शानदार वाटर लेवल देखने को मिल जाता है। बिजली की आपको प्रॉपर सुविधा देखने को मिल जाती है। बस स्टैंड के बारे में बात करें तो महेश्वर 22 किलोमीटर की दूरी पर बस स्टैंड रहने वाला है। रेलवे स्टेशन रहेगा आपका खरगोन, जो कि ज़मीन से आपका पचपन साठ किलोमीटर की दूरी पर रहने वाला है। अगर रेट के बारे में शुरुआत में हमने आपको जानकारी दे ही दी थी, आठ लाख रुपए प्रति एकड़ इस ज़मीन की डिमांड है। बाकी आप ज़मीन ओनर से आमने सामने बैठ के बात करेंगे तो कम से कम रेट में ये ज़मीन फाइनल होके आप लोगों को मिल जाती है। जो भी व्यक्ति इस प्रॉपर्टी को ख़रीदने के इच्छुक हैं या इंटरेस्टेड है तो आप डायरेक्ट SUNDARLAL PROPERTIES के दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और ख़रीद सकते हैं ये सस्ती ज़मीन। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और सस्ती ज़मीन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।